राधे राधे जी, सभी को प्रणाम। कैसे हैं सभी? आशा करती हूँ खुश होंगे, स्वस्थ होंगे, बहुत ज़्यादा मस्त होंगे। तो जी कैसे चल रहे हैं आपके त्योहारों की प्रिपरेशन? तो आज है होली का दिन, है ना? हमारे यहाँ धुलता है सिर। तो सिर धो लिया है, सुबह के बज रहे हैं साढ़े छः। जल्दी जल्दी काम निपटाएँगे जब भी शाम को हम जो हमारा त्यौहार होता है उसकी अच्छी तरीके से ना इंजॉय ले सकते हैं। काम टाइम से निमट जाए तो बड़ा मज़ा आता है ना, इंजॉय भी हो जाता है और एक तसल्ली सी भी रहती है। और क्या क्या होता है हमारे यहाँ, ये मैं आज आपको अपने ये छोटे से व्लॉग में बताऊंगी। व्लॉग मेरा दो पार्ट में जाएगा क्योंकि एक व्लॉग में बिल्कुल भी संभव नहीं है, इसलिए व्लॉग को बिल्कुल भी कट ना कीजिएगा, पूरा व्लॉग देखिएगा और जो नेक्स्ट पार्ट आएगा उसको भी आप बिल्कुल अच्छी तरीके से एंजॉय कीजिएगा। हर घर की अलग अलग परंपराएं होती हैं, हर घर के अलग अलग रीति रिवाज होते हैं, सबके अलग अलग होते हैं। तो आज मैं आप लोगों के साथ अपने जो हमारे घर के रीति रिवाज हैं वो फर्स्ट टाइम मैं यूट्यूब पे शेयर कर रही हूँ, ठीक है जी। तो करते करते तो बहुत साल हो गए हैं, पर सोचा कि इस साल यूट्यूब की फैमिली के साथ शेयर करा जाए। तो यहाँ पर सिर धो लिया है और दिन है संडे का, तो आराम से सिर धुल गया है। होई करवा चौथ, इस पे हमारे यहाँ सिर धुलता है। आई मोस्ट आई होप के सभी के यहाँ धुलता ही होगा, है ना। ये दो बड़े बड़े जो होते हैं त्यौहार, इन पे धुलता ही है। दिवाली वाले दिन इसलिए नहीं धुलता क्योंकि उस दिन अमावस होती है, अमावस पे बिल्कुल भी सिर नहीं धुलता, ठीक है जी। तो बस यहाँ पर देखिए, बस धो लिया है सिर विर और थोड़ी थोड़ी सी भीनी भीनी सी सर्दियाँ शुरू हो गई, तो अब हल्की हल्की सर्दी लगने लगी है। जल्दी से सिर सुखा के मैं आ गई हूँ किचन में, हल्की सी लगा लिया लिपस्टिक, थोड़ा सा अपने आप को थोड़ा सा पैम्पर कर लो तो बहुत अच्छा सा लगता है। और यहाँ पर देखिए रात राशन आया था और नींद अच्छी तरीके से पूरी नहीं हो पा रही ना, तो उस चीज़ की चेहरे पे दिख रही है, है ना। यहाँ पे मेरा ट्राईपोड है ना, वो बहुत ही ज़्यादा परेशान कर रहा है, वो अपने आप ही ऊपर नीचे ऊपर नीचे होता रहता है। तो देखिए डायरेक्शन क्या रहती है और क्या डायरेक्शन हो जाती है, इसने बड़ा परेशान कर रखा है। ये देखिए आटा वगैरह लेके आए थे हस्बैंड जी, दिखा भी नहीं पाई वो बेचारा हमारा जो ट्राईपोड है उसने गर्दन लटका दी, उसने कहा नहीं दिखाना, तो जी आज उसकी मर्जी नहीं हुई तो उसने दिखाया नहीं। तो वैसे मल्टीग्रेन का आटा और रागी वाला आटा लेके आए थे, तो मैंने इनको सबको यहाँ पर पैक रख दिया है। सामान रात को आया हुआ था, रात को नहीं खोला मैंने क्योंकि थोड़ी डस्टिंग वगैरह हुई थी, तो ये था कि भाई सुबह अच्छी तरीके से झाड़ू पोछा हो जाएगा उसके बाद ही मैं करूँगी। तो जी यहाँ पे मैं टाइम भी बता देती हूँ, बज रहे हैं सात और सात बजे तक मैंने ऑलमोस्ट इतना सारा अपना काम जो है वो कर लिया है, डन, है ना। सुबह जल्दी उठ जाओ तो ये बड़े फ़ायदे रहते हैं, और नहा लो तो सबसे बड़े फ़ायदे उसके, तो नहाने से तो पचास परसेंट है ना काम ही निबट जाता है।
और यहाँ पर देखिए बस ये बेसन वगैरह मंगाया था। इतनी ज़्यादा चीज़ों की मुझे ज़रूरत नहीं है क्योंकि अब दिवाली दिवाली पे जिस चीज़ की ज़रूरत होगी वही मैंने थोड़ा बहुत थोड़ा मोटा सा सामान मंगा लिया क्योंकि अभी दिवाली के जस्ट सिर्फ़ एक हफ़्ते बाद हो जाएगी शादी की तैयारी शुरू और खाना शुरू। तो फिर जी राशन वगैरह तो सब कुछ रह ही जाएगा, पर यह है कि त्यौहार है, जैसा कि बोला जाता है त्यौहार पे रसोई सूनी नहीं रखनी चाहिए, कुछ ना कुछ राशन का सामान मंगाना ही चाहिए, है ना? जिससे हमारी जो अन्नपूर्णा माता है वो बड़ी प्रसन्न होती है। तो थोड़ा बहुत मंगा लिया है, शगन कर दिया है कि भाई त्यौहार शुरू हो गए हैं तो राशन का सामान भी आ गया है। तो खाली कर लिया है जिस जिस चीज़ की मुझे ज़रूरत थी, चीनी की, चाय की पत्ती की, बेसन की, आटे की, आटे, आटा तो वैसे हमारे घर का गेहूँ ही होता है तो वही पिसवा लेते हैं। बाकी हस्बैंड जी को लग रही थी मल्टीग्रेन वाला, आजकल उनके धुन हो रही है मल्टीग्रेन, रागी ये वाला आटा का रोटियाँ खाने की। तो पहले भी पिसवा के लाए थे, पर यह है कि अब की बार वो पैकेट ले आए। तो जी थोड़ा बहुत राशन हमारा आ चुका है। यहाँ धीरे धीरे मैं अपनी जो है वो प्रोग्रेस कर रही हूँ अपने काम के ऊपर, क्योंकि आज काफ़ी सारा खाना बनेगा पूजा पाठ का, तो उसकी भी तैयारी मैं साथ के साथ अपने कर रही हूँ। उधर मैंने कुछ हैवी सा बना दिया है क्योंकि फिर सीधा शाम को ही मिलेगा, तो एक बार हो जाता है ना थोड़ा सॉलिड सा खा लो तो बच्चों को बार बार भूख नहीं लग रही थी। पोहा बना दिया है तीनों जनों के लिए, बच्चों के लिए और उनके पापा के लिए, ठीक है जी। पोहा बन गया है, गुड़ मैंने भिगो के रख दिया है। यहाँ पे मैंने मैदा छान लिया, इधर दूध आ गया था तो दूध भी मैंने उबाल देने रख दिया है। मैदा छान लिया है, मैदा मैंने बताया ना जैसे राशन के सामान में ही आ गया था। मैदा किस लिए आया है वो अभी आपको पता ही चल जाएगा, इसलिए बोला है कि वीडियो बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा, है ना। I am शायद भाई आप लोगों के सबके घरों में बनता होगा, पर जो मेरे यहाँ बनता है मैं उस तरीके का आपको बता रही हूँ कि हमारे यहाँ होली पे किस तरीके से बनता है। इधर बेटा भी आ गया थोड़ी हेल्प करने, उधर कढ़ाई मैंने चढ़ा दी है तेल की, है ना। एक बार में मैंने फुल कर दी कढ़ाई क्योंकि ये कढ़ाई चलेगी मेरी शाम तक, ठीक है जी। तो एक बार ही तेल गर्म हो जाएगा, उसमें बैक टू बैक जो भी चीज़ें बननी होंगी वो बन जाएगी। तो यहाँ पर बेटा बना रहा है चाय, है ना। मैंने कहा पापा मांग रहे थे उसके, तो वो अपने पापा के लिए बना रहा है चाय। हमारा तो है व्रत। तो यहाँ पर मैदा ले लिया, उसमें मैंने थोड़ा सा ना गेहूँ का आटा डाल लिया है और उसके बाद मैंने थोड़ा सा इसमें डाल लिया है सूजी और डाला है इसमें मैंने मोयन के लिए रिफाइंड तेल। आ, आप सरसों का तेल जो पका हुआ हो ना वो भी डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती। और आज अब की बारी मैंने इसमें रिफाइंड डाला है मोयन के लिए, बाकी मैं नहीं डालती हूँ। बस हल्का हल्का सा जैसे पूरी का आटा होता है ना उससे थोड़ा सा टाइट हम इसको गूँथ लेंगे। गूँथ के पाँच दस मिनट के लिए सेट होने रख देंगे। उधर मैंने गुड़ जो है वो मीठी पूरियाँ बनती है ना, उसके लिए भिगो के रख दिया है। ठीक है जी? तो यहाँ पर मैं गूँथ लेती हूँ, उसके बाद आपको दिखाती हूँ क्या इसकी कंडीशन रहेगी। क्या बनाऊँगी मैं? मैं बनाऊँगी खीकरी। हमारे यहाँ खीकरी बनती है। देखिए, हर कोई की अपनी अपनी लैंग्वेज होती है। हमारी साइड की खीकरी बोलते हैं, जहाँ मेरा पीहर है वहाँ पर इसको पापड़ी बोलते हैं। हर जगह के अपने अपने वो हैं, बोलचाल का अपना अपना अलग ही वो रहता है कि भाई किस जगह पे क्या चीज़ बोली जाती है। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके का आप देख रहे होंगे किस, कैसा ये बन के तैयार हुआ है आटा। ज़्यादा पतला बिल्कुल भी नहीं रखना, पूरी से थोड़ा सा हमें हार्ड रखना है। तो यहाँ पर ये हो गया है, ये मैंने तीन चीज़ें इसलिए मिलाई हैं। नो सॉरी सॉरी, मैंने इसमें सूजी नहीं मिलाई, इसमें सूजी नहीं मिलाई, इसमें सिर्फ आटा और मैंने मैदा, ठीक है जी। आटा थोड़ा ही रखना है, मैदा थोड़ा ज़्यादा। तो ये देखिए इस तरीके का ये हो गया और बिल्कुल परफेक्ट बन के हुए तैयार। और यहाँ पर मैं ना बस आपको बताती हूँ अब मैं किस तरीके से बनाऊँगी। बैठ खड़े होके तो बनाना संभव नहीं है क्योंकि बनेंगी बहुत सारी, है ना। तो चल के हम बैठ के बनाते हैं, बैठ के बनाऊँगी। इधर मेरी हेल्पर आ गई, उसने भी अपना काम शुरू कर दिया है ना। तो वो सफाई वफाई कर जाएगी तो आराम से नीचे दरी बिछा के उस पर आराम से बैठ के बनाएंगे। और ये देखिए मैं लोई तोड़ तोड़ के देख रही हूँ किस तरीके से सही है कि नहीं है। तो बिल्कुल परफेक्ट ये बन के हमारा आटा जो हो गया है वो तैयार। पाँच मिनट के लिए इसको रख देंगे। उसके बाद ये देखिए गुड़ भी मेरा हो गया है, पर इसको मुझे ना पकाना पड़ेगा गैस के ऊपर, नहीं तो ये जल्दी से आ, वो नहीं होगा, भीगेगा नहीं, गलेगा ही नहीं है। ठीक है जी। तो यहाँ पर इसको मैंने दो मिनट के लिए रख दिया है। हाथ धोने चली गई हूँ। और इसके बाद जहाँ पे मुझे इसको बेलना है, जो हमारी खीकरी है, वो मैंने लगा लिया है अपना सेटअप। तो बैठ गई हूँ मैं यहाँ पर, ये देखिए। तो बस ये अखबार रख लिया है, छोटे-छोटे लोहे बना लिए हैं। काफ़ी सारे बनेंगे ना तो ये बैठ के आराम से हो जाएंगे, खड़े-खड़े काफ़ी दिक्कत हो जाती है। और ये मैं शुरू से हमारे यहाँ ना बैठ के ही बनाए जाते हैं, तो जो चीज़ जो चीज़ पहले से चली आ रही थी वही परंपरा मैं अपनाती हूँ, है ना। यहाँ मैं डांस भी करते जा रही हूँ साथ के साथ, है ना, क्योंकि बेटे ने लगा लिया है अच्छे खासे गाने, तो गाने चल रहे हैं। आज भजन नहीं चल रहे, भजन चल रही है सुबह, खूब चले भजन। और अब उसने लगा लिए गाने, तो वो जब गाने चला लेता है ना तो मेरे हाथ पैर अपने आप ही थिरकने लगते हैं। तो यहाँ पर देखिए त्योहारों में अगर इस तरीके से मतलब थोड़ा सा अच्छा माहौल हो ना घर का, तो आ, अच्छी तरीके से हमारे जो त्यौहार हैं वो निकलते हैं। एक तो देखिए माइंड पे बिल्कुल प्रेशर नहीं ना दें कि ना काम है तो ठीक है भाई, काम तो है ही, काम तो चलते ही रहेंगे। और ये काम त्योहारों में ही तो आते हैं ना, और अच्छे भी लगते हैं जी, ठीक है कोई बात नहीं। तो यहाँ पर बस धीरे धीरे है ना मैं बनाए जा रही हूँ और थोड़ा सा मेरा माइंड भी फ्रेश होता जा रहा है क्योंकि गाने चल रहे हैं। बेटा इधर उधर थोड़ी सी हेल्प भी करवा रहा है मेरी, तो इतनी मुझे दिक्कत नहीं हो रही। वो थोड़ी सी आज उसने मेरी काफ़ी हेल्प करवाई है दोनों बच्चों ने। और बच्चे बार बार बोले जा रहे हैं मम्मी थोड़ी देर बैठ जाओ थोड़ी, मैंने कहा भैया बैठ के तो मैं बना रही हूँ, है ना। तो ऐसी तो कोई दिक्कत नहीं आ रही और अच्छे खासे ना खूब बढ़िया मनोरंजन वाले गाने चल रहे हैं और हाथ पैर अपने आप थिरक रहे हैं, मुँह से भी आवाज़ें निकल रही हैं। तो मैंने यहाँ पे वॉइस तो है ना बंद कर दी थी क्योंकि आ, मेरे वीडियो पे कॉपीराइट क्लेम लग जाएगा। बड़ी पहले ही इतनी दिक्कत हो रही है, पहले ही चलने में इतने टंठे हो रहे हैं तो और कुछ ना कुछ हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने दो अखबार पूरे भर लिए हैं और यहाँ हो गया मेरे थोड़ा सा कंधों में दर्द। खैर कंधों के दर्द को तो करेंगे किनारा और चलेंगे अपने किचन की तरफ़। जो गुड़ भीगा हुआ था पहले उसको देखेंगे, ये पूरा अच्छी तरीके से गल गया है। मैंने थोड़ा सा इसको गर्म कर लिया था, छान लेंगे गिलास में, है ना। और जो इसको इस इस पानी का हम बांधेंगे आटा पूरी के लिए, ठीक है जी। तो थोड़ा सा बच गया है, ये मैं किस काम लूँगी ये मैं आपको फिर से बताऊँगी दूसरे व्लॉग में। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है यहाँ पर गेहूँ का आटा, अच्छी तरीके से छान लिया है। अब इसके बाद मैं इसमें डालूँगी ये मेरे पास गोले का बुरादा। गोले का बुरादा डालने के बाद अच्छा खासा इसमें फ्लेवर आ जाता है। गोले का बुरादा डाल दिया। अब इसके बाद थोड़ा सा ही था जितना था वैसे मैंने और मंगा लिया है राशन में, बाकी जितना था मैंने ख़त्म कर दिया। गोले का बुरादा ना तो काम बड़ा आसान हो जाता है, बार बार कसने का झंझट नहीं रहता। और जो एक बड़ा गोला फोड़ लेते हैं ना तो वो बड़ी मुश्किल से ना इतनी जल्दी जल्दी इस्तेमाल तो आता नहीं है, है ना। और क्या होता है कि उसके अंदर है ना जब फ्रिज में रखोगे तो ठीक रहेगा, बाई चांस ऐसा होता है अगर बाई चांस वो बाहर रह गया तो वो ख़राब ही होके गया। तो इसलिए मैं गोले का बुरादा मंगा लेती हूँ, आराम से बंद थैली में आता है, डब्बे में भर के रख लें, जो भी ज़रूरत जैसी पड़े फटाफट से निकालो और उसको खीर ये इस टाइप की कोई भी चीज़ें बनाओ ना तो बड़े आराम से बन जाती हैं। और सच मानिए गोले का बुरादा डलने के बाद है ना बड़ा ही टेस्ट अलग ही आ जाता है, बहुत ही स्वाद वाला टेस्ट आता है खीर वगैरह में। तो यहाँ पर देखिए मैंने थोड़ी सौंफ डाल ली है इसमें, और मैंने थोड़े से ना इसमें डाली है सफ़ेद तिल, है ना। सफ़ेद तिल डालने के बाद यहाँ पर मैंने डालूँगी, इसमें डालूँगी मैं सूजी। मैं भूल गई थी, मैं खिकरी वाले जो थे मैं उसमें सूजी बोल रही थी कि भाई उसमें है सूजी, है ना। तो दिमाग में नहीं रहा था मेरे, तो ये मैंने ये जो मीठी पूरियाँ बनती है ना तो इसमें डाली हैं। और आप यकीन मानेंगे ये सब चीज़ें आप इस तरीके से बनाएँगे ना, आपकी जो मीठी पूरी है ना ऐसी बिस्कुट की तरह बनेगी कि आप दस दिन तक उसे खाएँगे ना तो वो ऐसी की ऐसी रहेगी। थोड़ा सा इसमें डालेंगे रिफाइंड। वैसे तो वैसे तो इसमें ना अगर आप शुद्ध घी होता है ना हमारा देसी घी, उसका मोयन लगाए ना तो गजब का ही स्वाद आएगा। तो फ़िलहाल है ना मैंने इसलिए भी लगाया देसी घी का क्योंकि थोड़ा मेरा देसी घी है ना, जो मेरा शुद्ध घी है वो ख़त्म होने जा रहा है। जो मैं घर में थोड़ा बहुत दही वगैरह जमा के, मलाई वलाई करके जो भी मैं निकालती हूँ ना वो इतना नहीं है कि भाई इतना ज़्यादा हो जाए, क्योंकि हलवा वगैरह भी बनेगा तो थोड़ा ख़त्म हो रहा था और बाज़ार से आना था जो डेयरी पे से हम मंगाते हैं तो वहाँ से याद नहीं रहा, ठीक है जी। तो यहाँ पर मैंने फ़िलहाल तो डाल लिया रिफाइंड, पर आप बिना मतलब देसी घी डालेंगे तब भी चलेगा और रिफाइंड डालेंगे तब भी चलेगा। ये जो गुड़ का पानी था ये ले लिया है और ये पानी है ना अच्छी तरीके से ना, बहुत अच्छे तरीके से इसको गर्म कर लिया है। गर्म करने के बाद है ना जो थोड़ा सा ना गाढ़ा होने लगता है, उससे आप आटा बांधें। और ये देखिए मैं लिए जा रही हूँ और ऐसा बिल्कुल है ना जैसे पूरी का आटा बनता है ना उस तरीके से इसको बांधना है, क्योंकि ये जो गुड़ है ना जो आटा है, आटा धीरे धीरे ना थोड़ा केड़ा होता चले जाएगा। इसलिए यहाँ पर देखिए एक गिलास था जो गुड़ का पानी था वो रह गया थोड़ा सा कम, और यहाँ पर देखिए हाथों पे लग ही गया है, तो यहाँ पे देखिए निकालना तो पड़ेगा ही, है ना। तो इसमें आ, वो करने की तो है होगी नहीं बात कि भाई चम्मच से निकाल रही। देखिए हाउस वाइफ है, हम तो काम करते हैं तो हाथों का तो इस्तेमाल होता है और हाथ हमारे बिल्कुल साफ़ रहते हैं, है ना। तो यहाँ पर बस मैंने छोटी छोटी लोइयाँ बना ली हैं, मैं ज़्यादा बड़े नहीं बनाती हूँ, छोटी छोटी सी लोइयाँ बना ली हैं और इनकी मैं बेलूँगी पूरी, है ना। तो कढ़ाई मैंने चढ़ाई दी थी, अब वो हो गई है बढ़िया सी गर्म। थोड़ा सा इसमें जो है ना ये वाला आटा मैं रोक के रख दूँगी। क्यों रखूँगी अभी थोड़ी देर में आपको बताऊँगी। ये भी हमारे पूजा का एक हिस्सा ही है, है ना। तो बस यहाँ पर मैं लिए जा रही हूँ और अब इनको बेल के मैं करूँगी तलना शुरू। सरसों का तेल ही है कढ़ाई में, कढ़ाई ये मैंने लोहे की चढ़ा दी है क्योंकि शाम तक ये काम आएगी कढ़ाई। छोटी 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 सी मैंने इसको यहाँ पूरियाँ बना ली हैं। जो अभी ताज़ा ताज़ा आटा बंधा था थोड़े से हाथ से इसे सही करनी पड़ रही है, बाकी कोई दिक्कत नहीं होती। हल्के से किनारे फटे भी रहेंगे ना तब भी चलेंगे। और यहाँ देखिए इनकी कारस्तानियाँ चालू, ये दोनों जब भी इकट्ठे हो जाते हैं ना बस ऐसे ही करते हैं, लड़ना शुरू कर देते हैं। और ये खेल खेल में लड़ रहे हैं, इतने बड़े हो गए हैं पर फिर भी इन्हें शर्म नहीं है, खूब डांट खाते हैं और पर इनकी मनमानियाँ चालू ही रहती हैं। <laughs> ये देखिए तो बस जी पूरी मैं डाल के आ गई हूँ एक बार कढ़ाई में और मैं यहाँ पर आके बैठ गई हूँ, है ना। थोड़ा बैठते उठते काम कर लें तो कोई दिक्कत नहीं है, है ना। काम भी हमारा ही है, करना भी हमें ही है, कोई और तो आने का नहीं। तो धीरे धीरे जैसे भी है होता रहेगा, थोड़ा थोड़ा सा हो जाएगा। यहाँ देखिए मैंने डाल दी थी और ये ना बिल्कुल स्लो फ्लेम पे बनेगी पूरियाँ। जितनी स्लो फ्लेम पे बनाएंगे ना उतनी ही ये करारी और ऐसी बिल्कुल बिस्किट जैसी बनेंगी कि आप, जैसे मैंने पहले बताया था, दस दिन तक खा लें। तो आराम से देखिए ये अलट पलट करके इन्हें धीमी धीमी आंच पे ना इन्हें सेकते रहना। बटे बचे हुए आटे का मैंने क्या करा, ये देखिए ये करा है, ये हमारे बनते हैं गुनगुने मुनगुने।
<laughs> अजीब सा लग रहा होगा ना आपको सुन के नाम, गुनगुने मुनगुने। तो ये एक हमारे ये इसके मीठे जो पूरी बनाते हैं, इसके बनते हैं। इस तरीके से बस हाथ से लें और गोल गोल से ये ऐसे लग रहे होंगे जैसे आपको अभी ऐसे दिख रहे होंगे जैसे बादाम रखे हो। इसी तरीके से इसी आकार के बना देते हैं और एक बनते हैं जो हम पूरी बनाएँगे ना उसके आटे के गुनगुने मुनगुने। किस काम आते हैं वो आपको पता लगेगा पूजा के टाइम पे। ठीक है जी तो यहाँ पे अपने मैं छाव शाव भी ले आई हूँ निकाल के। हमारे यहाँ शाव जो है वो धुलेंगे। तो हर साल ही ऐसा होता है, इसको मैंने भिगो दिया है। थोड़ा सा घिस के मैं इसमें साफ़ कर दूँगी। और देखिए पूरी की फूलेगी भी नहीं ना तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ये बिना फूले ही इसको अच्छी रहेगी। और आपको मैंने तोड़ के दिखाई, एकदम बिल्कुल क्रिस्पी करारी, इतनी टेस्टी बनी है। तो बस यहाँ पर पूरियाँ तो मेरी हो गई हैं। अभी जो मैंने बाहर ठीकरी बेल के रखी थी ना पंखे के नीचे अखबार के ऊपर जो तो वो अलट पलट करी आई थी, बिल्कुल सूख गई हैं। अब इनको हम इस तरीके से ना कढ़ाई में इसको भी तलूँगी। मतलब ये तो हम आराम से छः से सात सात डाल दे, डाल देती हूँ मैं, तो आराम से ये धीमी धीमी आँच पे इनको भी बिल्कुल ऐसा करारा ही बनाना है। तो ये देखिए यहाँ पर ये ये भी सीख रही हैं और ये हमारी पूजा में बहुत ज़्यादा काम आएँगी आ, क्योंकि बायना भी निकलता है इसका। और यहाँ बस ये एक छलनी पे मैंने लगवा लिया अखबार। अखबार क्यों? क्योंकि देखिए थोड़ा सा तो इसमें तेल निकलेगा पर कोई दिक्कत नहीं है। आ, निकलेगा तो जितना भी तेल होगा ना वो अखबार पी लेगा। तो यहाँ पर बस देखिए ये भी मैं उतार उतार के रख लूँगी। पर दिख रहा है, देखिए दिखने में क्या लगा, पाँच मिनट में बन गई है ना, पर इसे काफ़ी सारा टाइम लगता है बनने में। तो बस जी एक एक करके एक एक करके काम होते जा रहे पूरे। यहाँ पे बच्चे हैं ना, पूरी मदद करते हैं जब त्यौहार होते हैं मेरी, क्योंकि देखिए छोटे छोटे काम होते हैं उन्हें भी पता होना चाहिए और रहना भी चाहिए कि मम्मी की हेल्प करवानी चाहिए, हर बच्चे को होना चाहिए, है ना। तो जब भी त्योहारों का मज़ा आता है तो यहाँ पर बच्चे भी मेरे ना इंजॉय करते हैं, ऐसा नहीं है, खूब गाने वगैरह लगा देते हैं, मुझे भी एंटरटेनमेंट करते रहते हैं, क्योंकि ऐसा नहीं कि मुझे बोरियत महसूस हो गई है ना।
तो बस जी यहाँ पर मैं अपनी पूजा वगैरह की तैयारी करूँगी और जो
और जो कुछ भी हमारे घर पे होता है वो आपको अगले व्लॉग में देखने को मिलेगा।